हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपको भी google pay में अपना बैंक अकाउंट ऐड करने में problem आ रही है या एक्टिवेट करने में problem आ रही है, आपको आ जाता है could not send SMS या could not register, और इस problem को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं यही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैं अपने google pay को ओपन कर रहा हूँ और google pay को ओपन करने के बाद यहाँ पर मेरा बैंक अकाउंट पहले से ही ऐड था, मैंने google pay को डिलीट कर दिया था, इसलिए मेरे को यहाँ पर problem आ रही है एक्टिवेट बैंक अकाउंट की। ये देखिए, मैं अपने बैंक अकाउंट पर क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पर एक्टिवेट, और यहाँ पर ही problem आ जाती है। अगर आप पहली बार ऐड कर रहे हैं तो भी कई लोगों को यहाँ पर problem आ जाती है, और जिनका पहले से ऐड था उनको एक्टिवेट करने में problem आ जाती है अगर आपने google pay को डिलीट कर दिया था तो। और इस problem को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ये देखिए, ये problem भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर ये कितनी देर ही घूमता रहेगा सेंडिंग sms, sending sms, और यहाँ पर हमको आ जाएगा could not send sms। ये देखिए, ये मैं दिखा भी देता हूँ आपको। ये देखिए, ये आ गया could not send sms, और ये मैंने दो तीन बार किया था, ये could not send sms की problem आ रही थी, लेकिन जैसे ही मैंने दो तीन बार किया उसके बाद मेरे को आ गया could not register की problem आ गई। ये देखिए, मैं दिखा देता हूँ क्या क्या एरर आ गया था मेरे को। ये देखिए, could not register, यानी कि ये चौबीस घंटे बाद कह रहे हैं कि चौबीस घंटे बाद ही आप ट्राई करना, तभी आपकी problem सॉल्व होगी। और इस problem को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं यही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इसके लिए आप अपने ये google pay से बाहर हो जाइए और यहाँ पर अपने मैसेज ऐप को ओपन कर लीजिए। यहाँ पर हमको एक google pay की तरफ से एक मैसेज आता है, वो मैसेज मेरे को आ नहीं रहा। ये देखिए, ये मैंने तीन बज के सैंतीस मिनट पर ये कोशिश की थी और यहाँ पर हमको कोई भी मैसेज नहीं आया हुआ तीन बजकर सैंतीस या अठतीस मिनट पर, और इसी वजह से ये problem आ रही है कि एक तो मेरे को मैसेज नहीं आ रहा, मेरे को यहाँ पर दो problem की वजह से ये मेरा google pay नहीं चालू हो रहा। एक तो मेरे को google pay की तरफ से मैसेज नहीं आ रहा और एक मेरे मोबाइल से मैसेज सेंड भी नहीं हो रहा, किसी को सेंड करता हूँ तो वो सेंड नहीं हो रहा, इसी वजह से ये problem आती है। ये मैं आपको अभी दिखा देता हूँ कि कैसा मैसेज आता है google pay की तरफ से और वो मैसेज आपको कैसे आएगा और वो मैसेज कैसे सेंड होगा, तभी आपकी problem सॉल्व होगी। ये मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसा मैसेज आता है google pay की तरफ से। ये देखिए, ये ऐसा मैसेज आता है। ये मैसेज भी मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये ऐसा मैसेज आता है और यहाँ पर ये रिट्राई लिखा हुआ है, यानी कि ये मेरा मैसेज सेंड नहीं हो रहा, क्योंकि जब भी हम google pay में अपना बैंक अकाउंट ऐड करते हैं या एक्टिवेट करते हैं तो google pay की तरफ से भी एक मैसेज आता है और हमारे मोबाइल से भी एक ऑटोमेटिकली मैसेज सेंड होता है। यही वाला मैसेज ये सेंड होता है, वेरिफिकेशन होती है, तभी जाके हमारा बैंक अकाउंट google pay में ऐड होता है। और पहली problem थी मेरे को मैसेज नहीं आ रहा था और दूसरी problem थी कि मेरा मैसेज सेंड नहीं हो रहा था, इसी वजह से ये problem आ रही थी। और ये कैसे आपकी problem सॉल्व होगी और ये कैसे आपकी problem सॉल्व होगी, अगर आपको google pay की तरफ से मैसेज नहीं आ रहा, यानी कि जो मैसेज मैंने आपको दिखाया है वैसा ही मैसेज आपको नहीं आ रहा, तो आप क्या करिए, आप अपने मोबाइल को एक बार रिबूट या रीस्टार्ट कर लीजिए। उसके बाद आप देखना आपको मैसेज भी आ जाएगा google pay की तरफ से और ये मैसेज आपका सेंड होना चाहिए। यहाँ पर ये देखिए रिट्राई या फेल्ड अगर दिखा रहा होगा तो आपको google pay में problem आएगी, और अगर आपका ये मैसेज सेंड होगा तभी आपका google pay में बैंक अकाउंट ऐड होगा, यानी कि आपका ये मैसेज सक्सेसफुली सेंड होना चाहिए। और इसको आप चेक भी कर सकते हैं, आप अपने मोबाइल से, अपने बैंक रजिस्टर मोबाइल नंबर से किसी को मैसेज सेंड करके देखिए, आपका मैसेज सेंड नहीं हो रहा होगा। और ये मैसेज सेंड ना होने के कारण भी मैं आपको बता देता हूँ कि आप अपने मैसेज वाली problem को कैसे सॉल्व कर सकते हैं।
आपका बैंक रजिस्टर मोबाइल नंबर वाला सिम एक्टिवेट होना चाहिए, उस सिम में वो वाला रिचार्ज होना चाहिए जिसमें कि आपको आउटगोइंग मैसेजिंग की सर्विस मिलती है। आप चेक कर लेना, आपको वो वाला रिचार्ज होना चाहिए कि आपको जिसमें आउटगोइंग मैसेजिंग की सर्विस मिली हुई होनी चाहिए। ये सेटिंग भी आप अपने मोबाइल में ज़रूर देख लेना, इसके कारण भी कई बार मैसेज सेंड नहीं होता। ये स्मार्ट मैसेजिंग सर्विस अगर आपके मोबाइल में है तो आप इस ऑप्शन को यहाँ पर ऑन कर दीजिए, स्मार्ट मैसेजिंग सर्विस। और अगर आपके मोबाइल में नहीं है तो कोई बात नहीं। सबसे बड़ी problem मैंने देखी है, मैसेज सेंड ना होने का कारण है जो हमारे मोबाइल में एक मैसेज centre number होता है, service S M S centre number. अगर आपके मोबाइल में ये S M S centre number सही से अपडेट नहीं होगा तब भी आपका मैसेज सेंड नहीं होगा और आपको google pay में problem आएगी। और ये S M S centre number क्या है, इसके लिए मैंने एक पहले से ही वीडियो बना रखा है, उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वो वीडियो देखकर आप अपने मोबाइल में चेक कर लेना कि आपके मोबाइल में S M S centre number सही से अपडेट है या नहीं है। अगर नहीं है तो उसको पहले सही से अपडेट कर लीजिए, उसके बाद आपकी ये मैसेज वाली problem सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद आप अपने बैंक रजिस्टर मोबाइल नंबर से किसी को मैसेज सेंड करके देख लेना, आपका वो मैसेज सेंड हो जाएगा, आपको वहाँ पर मैसेज सेंड करने में कोई भी problem नहीं आएगी। और अगर आपका मैसेज भी सेंड हो रहा है लेकिन आपको फिर भी google pay में problem आ रही है तो अब मैं आपको कुछ सेटिंग बताऊंगा, वो सेटिंग भी आप अपने मोबाइल में ज़रूर कर लेना, उसके बाद आप करके देखना आपकी problem सॉल्व हो जाएगी। अगर आपके पास रेडमी का मोबाइल है, एम आई का, तो आप अपने मोबाइल में एक ऑप्शन देख लेना सिक्योरिटी। ये देखिए सिक्योरिटी ऐप को यहाँ पर मैं ओपन कर रहा हूँ, आपको एग्री और डिसएग्री दो ऑप्शन आएंगे, आप एग्री पर क्लिक कर देना, उसके इससे भी ये problem सॉल्व हो जाती है। और अगर आपके पास वीवो का मोबाइल है तो आप अपने वीवो के मोबाइल में मैसेज की सेटिंग में जाइए, ये देखिए मैसेज, और यहाँ पर ये थ्री डॉट पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर ये देखिए वेरिफिकेशन कोड प्रोटेक्शन, इस ऑप्शन को आप ऑफ कर दीजिए। उसके बाद आप करके देखिए आपकी problem सॉल्व हो जाएगी। ये problem आपको आती क्यों है, क्योंकि आपका मैसेज ही नहीं सेंड हो रहा। और अगर आपका मैसेज भी यहाँ पर सेंड हो रहा है तो क्या आप क्या कीजिए, यहाँ पर आप एक प्ले स्टोर से मैसेज ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आप कोई भी मैसेज ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और आप चाहें तो ये भी डाउनलोड कर सकते हैं। और इसको डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपको यहाँ पर एक सेटिंग करनी होगी, ये सेटिंग भी आप देख लीजिए। आप जिस जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करेंगे यहाँ पर आप अपने इस मैसेज ऐप को चूज़ कर लीजिए जो आपने अभी डाउनलोड किया है, और इसको चूज़ करके यहाँ पर नीचे सेट एज डिफ़ॉल्ट पर क्लिक कर दीजिए, सेट एज डिफ़ॉल्ट। और इसके बाद आपको क्या करना है, अगर आपको 24 घंटे का एरर आ रहा है could not register वाला 24 घंटे का, तो आपको 24 घंटे तक बिल्कुल भी google pay को नहीं ओपन करना है, 24 घंटे के बाद ही ट्राई करना है। और अगर आपको could not send S M S का एरर आ रहा है तो आप ट्राई कर सकते हैं। और ट्राई करने से पहले आपको क्या करना है, आप google pay का क्लियर डाटा कर दीजिए या google pay को डिलीट करके फिर दोबारा से इंस्टॉल कर लीजिए। यहाँ पर मैं इसका क्लियर डाटा कर रहा हूँ। और अगर आपको ये क्लियर डाटा का ऑप्शन नहीं मिल रहा तो आप google pay को डिलीट करके फिर दोबारा से इंस्टॉल कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपका google pay फिर से नया हो जाएगा। और यहाँ पर मैं अपने google pay को ये ओपन करूँगा, ये मैं अपने google pay को ओपन कर रहा हूँ। आप चाहें तो पीछे जाकर देख सकते हैं, मेरा वही बैंक अकाउंट मैं आपको एक्टिवेट करके दिखाऊंगा जो बैंक अकाउंट मैंने पहले आपको दिखाया था कि जिसमें problem आ रही है। और आप उसका अकाउंट नंबर वहाँ पर चेक कर सकते हैं। यहाँ पर मैं एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा।
और ये देखिए, यहाँ पर आप अकाउंट नंबर देख सकते हैं और आप पीछे बैक करके भी देख सकते हैं शुरू में जिसमें मैंने आपको problem दिखाई थी। और यहाँ पर मैं अपने बैंक अकाउंट पर क्लिक करूँगा, ये मैं पहले अपने लोगो पर क्लिक करूँगा और ये बैंक अकाउंट और ये मैं एक्टिवेट पर क्लिक करूँगा। यहाँ पर ये मैंने 24 घंटे बाद ट्राई किया था क्योंकि मेरे को 24 घंटे का एरर आ रहा था और ये मैंने पहले दो तीन बार मतलब ट्राई कर लिया था, इसलिए मेरे को 24 घंटे का एरर आने लग गया था यहाँ पर। और यहाँ पर जो भी परमिशन है वो परमिशन अलाउ कर दीजिए। और ये देखिए यहाँ पर ये मेरे को अब वो problem नहीं आएगी, ये मेरा बैंक अकाउंट यहाँ पर एक्टिवेट हो जाएगा। और ये देखिए ये हमारी problem सॉल्व हो गई है। इस तरह से आप अपनी problem को सॉल्व कर सकते हैं।